Hello and welcome friends for English grammar sessions और आज हम बात करेंगे नाउन के बारे में, नाउन से जुड़े हुए बेसिक्स के बारे में, नाउन क्या होता है, नाउन के टाइप्स क्या होते हैं, इस बारे में हम आज चर्चा करेंगे अपने वीडियो में। तो देखिए, नाउन की डेफिनेशन सबसे पहले होती है इट इज अ वर्ड, ये एक ऐसा शब्द होता है which is used as the name of a person, place और थिंग। देखिए, किसी व्यक्ति, वस्तु, अवस्था, स्थान के नाम को हम नाउन या संज्ञा कहते हैं। हिंदी का इसका समकक्ष जो शब्द है वो होता है संज्ञा, यानी कि नाम। जब हम किसी नाम के बारे में बात करें, कोई ऐसा शब्द जो किसी नेम के बारे में बात करे तो उसको हम नाउन कहते हैं। अब थिंग से यहाँ पे मतलब होता है कोई भी थिंग जिसे आप जान सकते हैं। देखिए, उसमें एक खास तरह का नाउन होता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन। मैं आपको एग्जांपल देके समझाने की कोशिश करता हूँ। मैंने कहा ब्रेव, तो यूजुअली ब्रेव एक एडजेक्टिव होता है। एडजेक्टिव मतलब किसी के बारे में बताता है, जैसे कि ब्रेव बॉय, बॉय क्या हो गया? लड़का, यानी कि ये हमारे पास हो गया नाउन। तो ब्रेव जो है एक शब्द है जिसको हम एडजेक्टिव बोलते हैं। पर अगर मैं बोलूं शब्द ब्रेवरी तो बहादुरी, ब्रेव मतलब बहादुर और इसका मतलब हो गया बहादुरी। तो ये जो बहादुरी है ये एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है। बहादुरी को आप छू नहीं सकते, देख नहीं सकते, पर आप महसूस कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो वस्तु या थिंग जो हमने शब्द यूज किया है थिंग, इस थिंग का मतलब होता है anything that we can think of, जिसके बारे में हम सोच सकते हैं। तो उसमें कई भावनाओं के, इमोशंस के, कई फीलिंग्स के नाम भी शामिल होते हैं। देखिए, सबसे पहले नाउन के टाइप में हमारे पास आता है कॉमन नाउन। जैसे नाम से ही पता चलता है कॉमन मतलब a common noun is a name given in common to every person और thing of the same class. मैंने कहा बॉय मतलब लड़का, तो ये क्या है? एक नाउन है, पर कौन सा नाउन है? कॉमन नाउन है। मैंने कहा बुक, बुक मतलब बुक, एक कैटेगरी के बारे में मैंने बात करी, या एक चीज जो सब में कॉमन है, तो उसको हम बोलते हैं common noun. Boy, girl, pencil, pen, school, all these are common nouns. Similarly अगर मैं किसी विशिष्ट या विशेष व्यक्ति का नाम लेता हूं तो उसे हम कहते हैं प्रॉपर नाउन। पर्टिकुलर पर्सन और प्लेस या थिंग भी हो सकता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा पार्क, तो पार्क का मतलब कोई भी पार्क, यानी कॉमन नाउन, एक क्लास होगी। पर मैंने कहा गांधी पार्क, तो मतलब एक पार्क जिसका नाम गांधी पार्क है। अब कहने के लिए तो देखिए ये भी कॉमन नहीं है, मैंने कहा गांधी पार्क ऑफ देहरादून, तो अब ये क्लियर हो गया कि देहरादून में तो एक ही गांधी पार्क है, राइट। सो इस तरह से जो विशिष्ट व्यक्तियों का नाम होता है उन्हें हम प्रॉपर नाउन कहते हैं। प्रॉपर नाउन के अलावा हमने बात करी थी कॉमन नाउन की, तो कॉमन नाउन में दो और कैटेगरी होती है जिनको हम कहते हैं कलेक्टिव और एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स। तो आगे हम इस बारे में बात करते हैं कलेक्टिव नाउन्स और एब्स्ट्रैक्ट नाउन। सबसे पहले कलेक्टिव नाउन। कलेक्टिव नाउन को हम हिंदी में कह सकते हैं, इसका जो समकक्ष होता है वो होता है समूहवाचक संज्ञा।
समूहवाचक संज्ञा। एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल से आपकी चीज क्लियर हो जाएगी। मैंने सपोज कहा टीम, अब टीम क्या है? कलेक्शन ऑफ प्लेयर्स। टीम मतलब कलेक्शन ऑफ प्लेयर्स। तो यहाँ से ये बात क्लियर हो जाती है, collective noun is the name और नंबर, नेम ऑफ अ नंबर और कलेक्शन ऑफ पर्संस और things taken together and spoken of as one whole. जब हम किसी वस्तुओं या व्यक्तियों के समूह को एक साथ लेके उनको एक नाम दे देते हैं तो उसे हम कलेक्टिव नाउन कहते हैं। जैसे क्राउड मतलब भीड़, मिलके बनी है लोगों से, मॉब भीड़, मिलकर बनी है लोगों से। अब क्राउड का मतलब होता है आमतौर पे बाजार पे होने वाली भीड़, और मॉब मतलब होता है एंग्री भीड़ जो किसी वजह से नाराज हो, तोड़फोड़ करने पे उतर है, और इस एंग्री भीड़ को हम बोलते हैं। फ्लॉक मतलब पंक्षियों का झुंड, हर्ड मतलब जानवरों का झुंड, आर्मी मतलब कलेक्शन ऑफ सोल्जर्स, फ्लीट मतलब कलेक्शन ऑफ सेलर्स, जूरी मतलब कलेक्शन ऑफ जज, फैमिली मतलब collection of family members, nation मतलब collection of nation, uh, you can say common people living in a nation, parliament means collection of MP and MLAs, committee means mem-, uh, collection of the members of the committee. तो इस तरह से हम इसको कहते हैं कलेक्टिव नाउन, समूहवाचक संज्ञा। Similarly we have abstract noun. Abstract noun को समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा, एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है किसी क्वालिटी, एक्शन या स्टेट को जब हम उसके मेन फॉर्म से अलग करके बात करते हैं। एब्स्ट्रैक्ट मतलब होता है जिसको आप इजीली परसीव ना कर सकें, फिजिकली परसीव ना कर सकें। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक क्वालिटी है गुड, जब गुड के आगे मैंने एन ई डबल एस लगा दिया तो हो गया गुडनेस। तो गुड एक एडजेक्टिव है और गुडनेस क्या है, एक नाउन है। काइंड एक एडजेक्टिव है, काइंडनेस एक नाउन है। व्हाइट एक, अ, व्हाइट मतलब कलर, वैसे तो कलर का नाम भी हो गया व्हाइट, पर मैंने कहा I have a white horse, तो जो हॉर्स मेरा सपोज ऐसे I have a white horse, अब हॉर्स एक नाउन है, नाउन की विशेषता बता रहा है व्हाइट, तो जो व्हाइट होता है हमारा, अ, वो हो जाएगा एडजेक्टिव। पर जब मैंने यहाँ पे व्हाइटनेस बोला तो सफेदी, सफेदपन, तो ये क्या हो जाता है, एक नाउन हो जाता है। It is very important to know कि जो एब्स्ट्रैक्ट नाउन होते हैं वो या तो देखिए एडजेक्टिव से या वर्ब से या अनदर नाउन से बनते हैं। फॉर एग्जाम्पल वर्ब के लिए देखिए लाफ, हंसना एक क्रिया है, उसके आगे मैंने टी आर लगा दिया लाफ्टर, तो वो बन गया मेरा कौन सा एब्स्ट्रैक्ट नाउन लाफ्टर, हंसने से बन गया हँसी, थेफ्ट चोर से बन गया चोरी, मूवमेंट, जजमेंट, हेट्रेड। इसी तरह से देखिए चाइल्ड अपने आप में एक कॉमन नाउन है, चाइल्ड एक कॉमन नाउन है, और मैंने उसके आगे क्या लगा दिया हुड, तो ये बन गया चाइल्डहुड, और अब क्या बन गया ये abstract noun. So these are the example of abstract nouns and you can easily see कि इनको आप इजीली, uh, टच नहीं कर सकते, परसीव नहीं कर सकते, इसीलिए इनको हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स बोलते हैं।
ओके, सिमिलरली अब हमारे पास कुछ चीजें आती हैं, जैसे कि देखिए जितने भी आर्ट्स और साइंसेज होती हैं, जैसे कि ग्रामर, म्यूजिक, केमिस्ट्री, मतलब उनके जो नेम्स होते हैं उन नेम्स को भी हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं। ग्रामर को आप छू नहीं सकते ना, या म्यूजिक को आप टच नहीं कर सकते, तो इसीलिए वो क्योंकि एब्स्ट्रैक्ट है, because they are abstract, that is why they are known as abstract nouns. Abstract noun बनते कैसे हैं, जैसे मैंने आपको पहले स्लाइड में बता दिया, एडजेक्टिव से, वर्ब से, या फिर कॉमन नाउन से। प्रॉपर नाउन से नहीं बनेंगे, कॉमन नाउन से बनेंगे। अब देखिए दो तरह से हम एक तरह से और कैटेगराइज कर सकते हैं कि जो नाउन होते हैं या तो वो गिनने योग्य होंगे या गिनने योग्य नहीं होंगे। सपोज एग्जांपल देखते हैं आपके सामने, देखिए काउंटेबल नाउन ऐसे होते हैं जिनको आप गिन सकते हैं, वो व्यक्ति भी हो सकते हैं, स्थान भी हो सकते हैं, वस्तु भी हो सकते हैं। अनकाउंटेबल जिनको आप गिन नहीं सकते। एग्जाम्पल देखते हैं अनकाउंटेबल नाउन का, आपको चीज क्लियर हो जाएगी। मैंने कहा मिल्क, ऑयल, शुगर। देखिए अगर आप यूनिट ऑफ मेजरमेंट लगाएँगे तब तो आप इनको काउंट कर सकते हैं, अदरवाइज आप थोड़ी कहेंगे कि give me two sugar, give me three sugar, गलत हो जाएगा। That is why they are called uncountable noun. Countable देखिए एप्पल, पेन, बॉय, ये सारे आप गिन सकते हैं, और गोल्ड, ऑनेस्टी, इनको आप काउंट नहीं कर सकते। You can measure them, आप इनको माप सकते हैं पर काउंट नहीं कर सकते। सपोज देखिए दो किलो शुगर है, दो किलो शुगर में अब जरूरी नहीं है कि पहले में अगर मेरे पास दस हजार दाने हैं तो उसी दूसरी शुगर में मुझे दस हजार दाने मिलेंगे, हो सकता है उसमें दस हजार एक सौ दाने मिल जाए। तो इसीलिए you can measure them, आप इन्हें माप सकते हैं, गिन नहीं सकते। तो ये ध्यान रखिए कि काउंटेबल और अनकाउंटेबल दो तरह के नाउन होते हैं। फिर काउंटेबल नाउन के दो फॉर्म होते हैं, एक सिंगुलर और एक प्लूरल। काउंटेबल या तो सिंगुलर होगा या प्लूरल। सिंगुलर मतलब एक होगा या एक से ज्यादा होंगे। ओके, और ये ध्यान रखिए अनकाउंटेबल का आप प्लूरल नहीं बनाइए। अब बात करते हैं नाउन जेंडर की, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। देखिए अगर नाउन हमारा लिविंग है, पर्सन है, तो इजीली आप दो तरह से कैटेगराइज करेंगे, मस्कुलाइन होगा या फेमिनाइन होगा, यानी कि या तो मेल होगा या फीमेल होगा। पर एक जेंडर और होता है न्यूट्रल। मैंने कहा टेबल, टेबल का कोई जेंडर ही नहीं है, तो that is why it is known as neutral gender. अभी कॉमन जेंडर है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए। सपोज मैंने एक शब्द कहा पेरेंट, अब मेरे को पेरेंट बोलने से ये क्लियर नहीं हुआ कि मदर है या फादर है, हाँ पर इतना जरूर है कि दोनों में से एक है। तो कॉमन जेंडर का मतलब होता है आइदर मेल और फीमेल, ठीक है। और न्यूट्रल जेंडर का मतलब होता है नाइदर मेल नॉर फीमेल। तो यही इसमें डिफरेंस होता है बेसिकली कि न्यूट्रल जेंडर मतलब नो, और ये क्योंकि स्मॉल एनिमल्स और यंग चिल्ड्रन। अगर आप स्पेसिफिकली इनके जेंडर के बारे में बात ना करें तो इनको भी आप न्यूट्रल जेंडर में ही कंसीडर कीजिए। सिमिलरली मैंने आपको बताया काउंटेबल नाउन्स जो होते हैं, ओनली काउंटेबल नाउन्स, उनके दो टाइप होते हैं, सिंगुलर नंबर और प्लूरल नंबर। सपोज एग्जांपल है बुक, सिंगुलर हो गया और इसके आगे मैंने एस लगा दिया बुक्स, ये प्लूरल हो गया। तो that is a very basic concept, but it is very important to know कि अनकाउंटेबल नाउन का प्लूरल कभी नहीं बनता। अब देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है नाउन केस। देखिए नाउन को हम यूज कैसे कर सकते हैं, एक छोटा सा सेंटेंस मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि मैंने कहा राम लव्स रामा, ओके। अब यहाँ पे जो लव्स है ये मेन वर्ब है। आपने देखा कि जो राम है वो मेन वर्ब से पहले यूज हुआ है, इससे प्रीसीड करा है और ये रामा ने इसको सक्सीड किया है। तो जब राम मेन वर्ब से पहले आता है उसे हम बोलते हैं सब्जेक्टिव केस या नॉमिनेटिव केस। सिमिलरली जब वो ऑब्जेक्ट के तौर पे आता है या उसके बाद में आता है, मेन वर्ब के बाद आता है, तो उसे हम ऑब्जेक्टिव केस कहते हैं। ये तो हमारे दो तरह के केसेस हो गए। तीसरा एक केस जो होता है ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। इसमें क्या हुआ, मैंने कहा सपोज कहा this is Rohan's pen, तो अब आप ये ध्यान रखिए पेन के ऊपर मैं ओनरशिप शो कर रहा हूं, तो इस केस में आप देखेंगे एपोस्ट्रोफी एस लग गया है। तो जब हम एपोस्ट्रोफी एस लगा देते हैं, और कई केसेस में खाली एपोस्ट्रोफी लगता है, तो उस केस को हम बोलते हैं पॉजेसिव केस, जब किसी चीज के ऊपर अधिकार या पोजीशन शो किया जाता है। पोजीशन के अलावा इसमें ऑथरशिप, ओरिजिन, ये काइंड्स भी शो कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल देखते हैं इसमें, आ, मैंने कहा वाल्मीकि रामायण, तो वाल्मीकि के रामायण नहीं है वो, वाल्मीकि ने लिखी हुई है। तो अधिकतर ये पोजीशन को शो करने के लिए यूज करते हैं, इस केस को हम कहते हैं पॉजेसिव केस। प्रोनाउन में भी हम इसका यूज करते हैं, जैसे मैंने बोला my book, तो ये क्या कर रहा है, पोजीशन शो कर रहा है। ही होता है, हिम होता है और हिज होता है। ये हम प्रोनाउन वाले सेक्शन में इस बारे में हम बात करेंगे। फिलहाल आप इतना देखिए कि नाउन को तीन तरह से यूज करते हैं, सब्जेक्ट के तौर पे, ऑब्जेक्ट के तौर पे या किसी दूसरी चीज पे पोजीशन शो करने के लिए। With this we come to the end of the video. Hope you liked the video. Hope you enjoyed the video. Keep on studying hard. All the best for your exams.